समय और शब्द इन दोनों का उपयोग सोच समझ करके करना चाहिए। क्यों? क्योंकि यह न तो दोबारा आते हैं और न ही दोबारा मौका देते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य vasudev mishra आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए यानी कि वृश्चिक राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा खास और विशेष कार्यक्रम साबित होगा। आज हम चर्चा करेंगे दैत्य गुरु शुक्र के राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। जी हाँ, 7 मार्च 2024 की प्रातः सात बज के नौ मिनट पर आकर्षण, दाम्पत्य, सौंदर्य, ऐश्वर्य, वैभव, कला, गीत संगीत के प्रतिनिधि ग्रह शुक्र अपनी वर्तमान वायु तत्वीय राशि makar rashi को छोड़कर अपने परम मित्र शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जहां कि वो 31 मार्च 2024 की शाम तक रहेंगे। उसके पश्चात पुनः राशि परिवर्तन करके अपनी उच्च राशि meen rashi में प्रवेश कर जाएंगे। तो ऐसे में बड़े विस्तार के साथ जानने का प्रयास करेंगे कि दैत्य गुरु शुक्र अपने परम मित्र शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि में गोचर करते हुए किस प्रकार से आपको परिणाम प्रदान करेंगे। शुक्र के इस गोचर काल के दौरान आपके जीवन में कौन-कौन से बड़े परिवर्तन हो सकते हैं, किन-किन क्षेत्रों से विशेष तौर पर आपको सफलता की प्राप्ति होगी, वहीं कौन-कौन सी बातों का इस गोचर काल के दरमियान आपको विशेष ध्यान रखना है और शुक्रदेव के इस गोचर प्रभाव को और ज़्यादा बेहतर परिणाम प्रदायक बनाने के लिए क्या उपाय आपको करना चाहिए, ये तमाम प्रकार की जानकारी आज के इस ज्योतिष के कार्यक्रम में आपको बताएंगे। इसलिए कार्यक्रम को बिना मिस किए अंत तक देखने का प्रयास कीजिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो वीडियो में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, जहां से आप व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर डायरेक्ट फ़ोन कॉल के थ्रू अपॉइंटमेंट लेकर अपनी जन्म कुंडली का विस्तार पूर्वक अध्ययन करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर गोचर कुंडली की स्थिति को समझने का प्रयास करें तो इस समय गोचर कुंडली में राहु meen rashi में संचरण कर रहे हैं, जो देवगुरु बृहस्पति की साधारण राशि होती है और देवगुरु बृहस्पति स्वयं अभी mesh rashi में संचरण कर रहे हैं, जबकि शनिदेव भी अपनी खुद की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में चल रहे हैं। तो यहाँ पर शुक्र और शनि की युति बनेगी और यह जो युति बनेगी ना दोस्तों, यह एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरे 30 साल के पश्चात बन रही है। और धन के कारक देवगुरु बृहस्पति के साथ शुक्र और शनि दोनों के दोनों ग्रह तीसरे ग्यारहवें यानी कि लाभ का संबंध बनाएंगे। इसे अत्यंत ही श्रेष्ठ कहा जाता है।
वैसे देखा जाए तो शनि और शुक्र आपस में मित्र ग्रह हैं, परंतु शुक्र जितना देवगुरु बृहस्पति की राशियों में श्रेष्ठ फल देते हैं, उतना श्रेष्ठ प्रभाव वह मकर और कुंभ में नहीं दे पाते। विशेष करके मकर में, कुंभ में तो फिर भी उनका प्रभाव बहुत हद तक श्रेष्ठ होता है। और यहाँ पर गोचर कुंडली में एक और बात आपको समझनी होगी। देखिए, मंगल अभी आने वाले दिनों में राशि परिवर्तन करेंगे, लेकिन जब तक मंगल राशि परिवर्तन नहीं कर लेते हैं तब तक राहु और मंगल ये दोनों के दोनों ग्रह, क्योंकि पीछे मकर राशि में मंगल और आगे meen rashi में राहु, ये दोनों के दोनों ग्रह शनि और शुक्र को पाप मध्यत्व में डालेंगे। हालांकि इस युति पर और किसी अन्य पाप ग्रह की दृष्टि नहीं पड़ेगी और गुरु के साथ इन दोनों का लाभ का संबंध, तो ऐसे में पाप मध्यत्व में होते हुए भी काफ़ी हद तक श्रेष्ठ परिणाम आपको प्रदान करेंगे। देखिए, जब भी कोई ग्रह अपनी उच्च राशि में होता है तो वह अपना अत्यंत ही श्रेष्ठ परिणाम प्रदायक साबित होता है। ठीक इसी प्रकार जब भी कोई ग्रह उच्च अभिलाषी होता है, यानी कि अपनी उच्च राशि में जाने की अभिलाषा रखता है, तो भी वह अत्यंत ही श्रेष्ठ परिणाम प्रदायक होता है, जो अभी शुक्र के साथ देखने को मिलेगा। जी हाँ, शुक्रदेव meen rashi में उच्च के होते हैं, इसलिए कुंभ राशि में शुक्रदेव को उच्चाभिलाषी माना जाता है। और ये उच्चाभिलाषी शुक्र पूरे तीस साल के पश्चात शनिदेव के साथ युति बना रहे हैं, जो अपने आप में ही अद्भुत कहा जा सकता है। देखा जाए तो आप लोगों के लिए, यानी कि वृश्चिक राशि वालों के लिए दैत्य गुरु शुक्र का यह राशि परिवर्तन गोचर कुंडली में आपकी राशि से चौथे स्थान में हुआ है। चौथा स्थान किस चीज़ का होता है? तो मूल रूप से चतुर्थ भाव आपकी खुशियों का होता है, आपके सुखों का होता है और रिश्तों में कहीं ना कहीं आपकी माता का प्रतिनिधित्व करता भाव होता है। आपके भौतिक सुख साधन, भूमि, भवन, मकान, वाहन, इनसे संबंधित भाव होता है और कहीं ना कहीं जनता का भी प्रतिनिधित्व करता है। तो ऐसे में आकर्षण, सुंदरता के कारक और कहीं ना कहीं प्रेम के कारक दैत्य गुरु शुक्र का चतुर्थ भाव में पूरे तीस साल के पश्चात अपने परम मित्र शनिदेव के साथ युति बनाना और कहीं ना कहीं आपके धन और आपके हैप्पीनेस के कारक ग्रह देवगुरु बृहस्पति के साथ तीसरे ग्यारहवें यानी कि लाभ का संबंध बनाना, इसे अपने आप में अद्भुत और श्रेष्ठ कहा जा सकता है। जी हाँ, क्योंकि चतुर्थ भाव में चतुर्थ भाव के अति विशिष्ट कारक ग्रह शुक्र का आना और शनिदेव जो होते हैं वह क्षेत्र के कारक होते हैं, तो कहीं ना कहीं शुक्र, शनि और गुरु ये तीनों के तीनों ग्रह आपके जीवन को बदल करके रख देंगे। सबसे पहले तो यह आपके पारिवारिक जीवन में खुशियाँ लाने वाला समय कहा जा सकता है। जी हाँ, इस गोचर काल के दौरान आपके निजी जीवन में खुशियों का आगमन होगा, पारिवारिक जीवन में खुशियों का आगमन होने वाला है। परिवार के लोगों के बीच एक दूसरे के साथ तालमेल बेहतर होंगे और कहीं ना कहीं देखा जाए तो इस समय आपके पारिवारिक जीवन में खुशियों के साथ साथ आपसी मजबूती का आगमन होने वाला है। और पूर्व से ही अगर गृह क्लेश से आप परेशान थे तो उससे आपको राहत की प्राप्ति होगी। हालांकि थोड़ा सा आपको अपनी माता की सेहत को लेकर के सचेत रहने की आवश्यकता है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। और छोटी मोटी बात को लेकर के पिता के साथ भी अनबन हो सकती है, इस बात का भी थोड़ी संभावना नज़र आ रही है। हालांकि आपकी भौतिक सुख सुविधाओं के दृष्टिकोण से शुक्र के इस गोचर को उत्तम कहा जा सकता है। जी हाँ, इस गोचर काल के दौरान आप अपने घर को सजाने के लिए, अपने घर की आकर्षकता को बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं आप साजो सज्जा पर कुछ खर्च कर सकते हैं और ऐसा आपको करना भी चाहिए। अवश्य ही आपके सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। बस आपको सेहत का थोड़ा ध्यान रखना है, अपनी माता का भी और अपनी सेहत का भी। और आपको पहले भी बताया जा चुका है, चतुर्थ भाव जनता को डिनोट करता है और यहाँ पर दैत्य गुरु शुक्र आपके बारहवें भाव यानी कि एक त्रिक स्थान के स्वामी बनकर के चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इस समय जनता से आपका कनेक्शन होगा, इसलिए आपको कुछ भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए, कोई भी ऐसा गलत कार्य नहीं करना चाहिए जिससे आपकी छवि धूमिल हो जाए। जी हाँ, किए गए गलत कार्य के कारण छवि धूमिल हो सकती है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। समाज में मान सम्मान, आपकी प्रतिष्ठा धूमिल हो सकती है, इसलिए इससे आपको बचने का प्रयास करना चाहिए और विवाद से भी बचने का प्रयास कीजिए शुक्र के इस गोचर काल के दौरान। बाकी ससुराल पक्ष से रिश्ते बेहतर होंगे, ससुराल पक्ष से धन आपको प्राप्त होने की प्रबल संभावना है। लेकिन यहाँ पर चाहे वह ससुराल पक्ष हो या फिर ननिहाल पक्ष हो या फिर आपका किसी और कोई रिश्तेदार हो, अगर आप किसी रिश्तेदार के कार्यक्रम में जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि मद्यपान और मांसाहार से जितना ज़्यादा आप इस गोचर काल के दौरान दूरी बनाएंगे तभी यह आपके लिए बढ़िया होगा, अन्यथा नहीं। और देखा जाए तो अगर आप कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं या फिर ज़मीन के क्षेत्र में सौदा करना चाहते हैं तो कीजिए, लेकिन चीज़ों को भली भांति समझ करके अगर आप निवेश करते हैं तभी आपके लिए यह बढ़िया रहेगा। और कार्य क्षेत्र में शुक्र की दृष्टि आपकी परेशानी को दूर करेगा। कहीं ना कहीं कार्य क्षेत्र में जो डिले और रुकावट अभी तक आपको फेस करनी पड़ रही थी उसमें थोड़ा बूस्टिंग होगा। और जो जातक फिल्म इंडस्ट्री के क्षेत्र में कार्यरत हैं, मैनेजमेंट के फील्ड में कार्य करते हैं, खान पान के क्षेत्र में, फूड इंडस्ट्री के क्षेत्र में उनके लिए भी दैत्य गुरु शुक्र के इस गोचर काल को अत्यंत ही श्रेष्ठ कहा जा सकता है। साथ ही साथ सरकारी क्षेत्र में कार्यरत जातकों को भी कुछ न कुछ अच्छी खबर अवश्य ही इस गोचर काल के दौरान प्राप्त होगी। और जैसा कि आपको बताया गया, शनिदेव लाभ भाव यानी कि एकादश भाव और दैत्य गुरु शुक्र दूसरे भाव धन भाव के स्वामी बन करके एक साथ पूरे तीस साल के पश्चात युति बनाए हैं और देवगुरु बृहस्पति के साथ तीसरे ग्यारहवें का योग, तो यह महाधनी योग है जिससे आपके जीवन में धन का आगमन बड़ी मात्रा में होगा। फलतः आप सभी वृश्चिक राशि वालों के लिए शुक्र के इस गोचर को हर प्रकार से उत्तम और श्रेष्ठ कहा जा सकता है। फिर भी इस समय को और बेहतर बनाने के लिए गाय को रोटी खिलाइए, हो सके तो रोजाना खिलाइए, अन्यथा शुक्रवार शुक्रवार गाय को रोटी खिलाएं, इससे भी आपको श्रेष्ठ परिणाम की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक नए और ताज़ा एपिसोड में। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।